हेलो स्टूडेंट्स, ये वीडियो मैं उन छात्र छात्राओं के लिए बना रहा हूँ जो अभी अपना मार्च में सेमेस्टर एग्ज़ाम दे रहे हैं या दे चुके हैं और सबने अपनी मेहनत करी है पूरी, लेकिन फिर भी कई बच्चों को ऐसी उम्मीद होगी या ऐसा लग रहा होगा कि शायद उनका रिज़ल्ट ख़राब हो जाए। तो ये वीडियो मैं उन्हीं छात्र छात्राओं के लिए बना रहा हूँ कि आपका अगर कुछ अंदेशा है आपको कि आपका रिज़ल्ट ख़राब है या ख़राब होने वाला है तो क्या नियम आपके ऊपर लागू होंगे, आप नेक्स्ट सेमेस्टर में जा सकते हैं या नहीं जा सकते हैं, या आप अभी डिसकंटिन्यू कर दें या क्या चीज़ करें आप, तो उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो देखिए, सबसे पहली बात यह है कि आपका रिज़ल्ट चाहे जैसा भी आए, चाहे आप सारे सब्जेक्ट्स में पास हो जाएं या आप चाहें सारे सब्जेक्ट्स में फ़ेल हो जाएं, आपको नेक्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन मिल जाएगा। एक्चुअली एडमिशन तो आपका फ़र्स्ट ईयर के लिए हुआ है और पूरे साल की फ़ीस गई है, तो इस वजह से आपको ऐसा नहीं कह सकते कि फ़र्स्ट सेमेस्टर में अगर आप फेल हो गए तो आपको सेकंड सेमेस्टर में नहीं जाने दिया जाएगा। मैं इसको एक एग्जांपल की हेल्प से समझाता हूँ। देखिए, मान लेते हैं आप फर्स्ट सेमेस्टर में हैं या थर्ड सेमेस्टर में हैं या, या फिफ्थ सेमेस्टर में हैं और आपके पास जो है वो टोटल जो है वो छः सब्जेक्ट्स हैं, एक दो तीन चार पाँच और छः सब्जेक्ट हैं। आपने पूरी मेहनत से जो है छः सब्जेक्ट्स में एग्ज़ाम दिया। अब आपके मान लिया सपोज सर ये सबसे बेकार कंडीशन में सेलेक्ट कर लेता हूँ कि आपकी सारे सब्जेक्ट्स में जो है वो बैक आ गई। तो अगर आपकी सारे सब्जेक्ट्स में अगर बैक आ जाती है तो उस केस में क्या होगा? तो आप अगर आप मान लिया सपोज़ करिए अभी फर्स्ट सेमेस्टर में हैं तो सेकंड सेमेस्टर के लिए आप क्या प्रिपरेशन करेंगे, क्या आपको करना चाहिए, तो वो ज़रा डिटेल में देखिए। देखिए, रूल ये है कि अगर आपके पास फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर करने के बाद, यानी कि जब आपका पूरा साल कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद अगर आपकी चार सब्जेक्ट्स में बैक आती हैं, मैक्सिमम चार अलाउड है, तो मैक्सिमम चार सब्जेक्ट्स में अगर बैक आती हैं तो आपको नेक्स्ट ईयर यानी कि सेकेंड ईयर में आपको एडमिशन मिल जाएगा। यही चीज़ थर्ड सेमेस्टर में है और फोर्थ सेमेस्टर के लिए है तो आपको फिफ्थ सेमेस्टर में एडमिशन मिल जाएगा। कहने का मतलब है पूरे साल भर में आपको मैक्सिमम चार पेपर में बैक्स अलाउड है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर इस टाइम पे किसी बच्चे की छः सब्जेक्ट में अगर बैक आ जाती है तो उसको नेक्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन, नेक्स्ट सेमेस्टर में तो वो चला जाएगा, उसके रिजल्ट में एलिजिबल फॉर नेक्स्ट सेमेस्टर लिख के आ जाएगा। अब अगले सेमेस्टर में क्या होगा, मान लिया सपोज करिए अगले सेमेस्टर में उसके पास तीन और एक चार और एक पाँच एक छः, छः सब्जेक्ट फिर से है मान लिया।
तो अब उसे ये बाउंडेशन होगी उसके पास उसके पास ये बाध्यता होगी कि इन छः पेपर को देने के बाद उसके पास मिला करके टोटल टोटल मैक्सिमम चार बैक रहे तो वो सेकेंड ईयर में एडमिशन ले लेगा, नेक्स्ट ईयर में मतलब एडमिशन ले लेगा। तो उसे क्या करना होगा, या तो वो ये सारे के सारे छः सब्जेक्ट्स क्लियर करे और साथ ही साथ कोई दो सब्जेक्ट इधर के वो भी क्लियर कर दे बैक पेपर में, तो उसके पास केवल ये चार सब्जेक्ट्स ही बैक बचेंगे और वो नेक्स्ट ईयर में चला जाएगा। या फिर ऐसा हो सकता है कि वो सारे पिछले सब्जेक्ट्स क्लियर कर ले और चार पेपरों में इधर बैक आ जाए। ये मैं सबसे बेकार कंडीशन बता रहा हूँ, सबसे ख़राब स्थिति जो किसी बच्चे के साथ घट सकती है। भगवान न करे ऐसा हो किसी के साथ, लेकिन अगर हो जाता है बाई चांस तो उस केस में जो है वो क्या नियम है वो उनके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। तो अगर मान लिया उसके सपोज़ करिए उसने सारी बैक्स यहाँ के पेपर चार नहीं क्लियर कर पाया, लेकिन पीछे की सारी बैक्स क्लियर कर ली, तो भी वो नेक्स्ट ईयर में पहुँच जाएगा। तो इसलिए आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आपकी छः बैक आ चुकी हैं तो इसलिए कोई अभी ज़्यादा बिगड़ा नहीं है, क्योंकि ऐसा होता है कि पहले जब बच्चा शुरू में एडमिशन लेता है पॉलीटेक्निक में तो वो यहाँ के कल्चर और यहाँ के सेमेस्टर सिस्टम वगैरह से अनभिज्ञ होता है, नहीं जानता है वो इस किस तरह से क्या पढ़ना है। कई बच्चे जो हैं वो अनजाने में शॉर्टकट्स का सहारा लेते हैं, शॉर्ट में syllabus तैयार कर लेते हैं या कुछ क्वेश्चंस करके ही चले जाते हैं, डीप कंसेप्ट्स के साथ नहीं पढ़ते हैं, प्रैक्टिस की कमी रहती है। तो इसलिए वो जब बैक आती हैं तो वो बच्चा संभल जाता है, और अगर नहीं संभल पाता है तो फिर उसके लिए बहुत मुश्किल खड़ी हो जाती है। तो इसलिए अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपकी बैक्स आ जाएंगी तो ऐसे कोई घबराने वाली बात नहीं है। आप ये मत सोचें कतई कि मैं जो है वो पहले रिज़ल्ट का वेट कर लूँ फिर उसके बाद सेकंड सेमेस्टर की तैयारी करूँ। आपको कुछ भी टाइम वेस्ट नहीं करना है और आपको जो है दूसरे सेमेस्टर के लिए अभी से लग पड़ना है। बल्कि अगर आपके पेपर ख़त्म हो गए हैं, शायद सिविल और इलेक्ट्रॉनिक्स के नहीं ख़त्म हुए हैं, बाकी सारी ट्रेड के ख़त्म हो चुके हैं, तो आप तुरंत नेक्स्ट सेमेस्टर की प्रिपरेशन के लिए जुड़ जाइए। और अगर आपको अंदाज़ा है कि यहाँ पे कुछ बैक्स आएंगी आपकी, तो आप ये मान के चलिए कि आपको आगे के सारे पेपर्स तो क्लियर करने ही हैं और साथ ही साथ ये पीछे की बैक भी क्लियर करनी है। तो इसका मतलब कुछ काम आपके पास ज़्यादा है नेक्स्ट सेमेस्टर में, आपको नेक्स्ट सेमेस्टर के सब्जेक्ट्स भी क्लियर करने हैं और साथ ही साथ जो है वो पुराने सेमेस्टर के लिए भी पढ़ाई करनी है, ताकि आप वो सब्जेक्ट्स भी क्लियर कर पाएँ। तो स्टूडेंट्स, उम्मीद है आपको आ, सब कुछ अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो जिसके साथ जैसी कंडीशन है वो उस हिसाब से अपने तैयारी करे और टाइम को बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है। और आप जो है जैसे ही ये वीडियो देखें उसी समय से अगले सेमेस्टर के लिए प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दें। देखिए, समय किसी के लिए नहीं रुकता है और आपने देखा कि आपने जैसे भी इस सेमेस्टर में पढ़ा हो, चाहे आप छुट्टियां रही हो, चाहे कुछ भी रहा हो, लेकिन आपके सेमेस्टर एग्ज़ाम जो हैं वो आठ मार्च से अगर प्रस्तावित थे तो आठ की बजाय देखिए स्टार्टिंग में डेट जो है वो पाँच मार्च की ही आ गई थी। तो तीन दिन पहले से ही एग्ज़ाम शुरू हो गया। मतलब एग्ज़ाम जो है वो किसी के लिए नहीं रुकेंगे कि आपकी पढ़ाई नहीं हो पाई या कम हो पाई या टाइम कम मिला, ज़्यादा मिला, छुट्टियाँ पड़ गई, ये पड़ गया, वो पड़ गया, उससे कोई मतलब नहीं है, वो अपने टाइम पे होगा।
तो इसलिए अब वही टाइमिंग, वही समय फिर से आ गया है जब आपने फर्स्ट सेमेस्टर में एडमिशन लिया था, तो वही समय फिर से आ गया है। अब आप ये मान के चलिए आपने सेकंड सेमेस्टर में एडमिशन ले लिया और हर एक बच्चा सेकंड सेमेस्टर में पहुंचेगा, नेक्स्ट सेमेस्टर में पहुंचेगा। तो इस वजह से जो है वो टाइम बिना बर्बाद करे आप आज से ही जो है वो पढ़ाई में लग जाइए नेक्स्ट सेमेस्टर के लिए और ढंग से नोट्स प्रिपेयर करिए, कंसेप्ट्स के साथ पढ़िए और मॉडल पेपर का सहारा जो है वो तब लीजिए जब आपका सारा syllabus हो जाए। कई बच्चों को मैंने देखा है कि वो बुक ना खरीद करके सीधे सीधे पहले ही नंबर पे और मॉडल पेपर या इस तरह के चीज़ें खरीद लेते हैं और वो सोचते हैं कि मेरी बुक तो बहुत पतली है, टेक्स्ट बुक जो है वो बहुत मोटी है, इसमें तो ज़रा से में सब दिया हुआ है, उन्हीं के क्वेश्चंस को वो पढ़ते रहते हैं, एक्चुअल कंसेप्ट्स का पता नहीं रहता उन्हें और फिर वो क्वेश्चंस भी उनको ढंग से प्रिपेयर नहीं हो पाते हैं क्योंकि बीच की चीज़ें जो हैं वो मिसिंग रहती हैं। पर्टिकुलर कोई क्वेश्चन उसमें दे दिया है, वो कैसे सॉल्व हुआ वो उसे रटते रहते हैं बैठ के। तो इस तरह के शॉर्टकट्स से जो है वो आप अभी अगर पास हो जाएंगे जैसे तैसे, लेकिन जब आप इंटरव्यूज़ में जाएंगे और वहाँ कंपनी में आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, वाइवा होगा आपका, इंटरव्यू होगा और जब वहाँ पे कुछ चीज़ें पूछी जाएंगी आप नहीं एक्सप्लेन कर पाएंगे तो फिर आप ये उम्मीद मत करिए कि आपको बहुत अच्छी जॉब मिल जाएगी। तो इसलिए मेरी बातों को जो है वो ध्यान से सुनिए और अगर समझ में नहीं आया है तो आप दोबारा वीडियो देख लीजिए और एक एक बात को जो है वो फॉलो करने की कोशिश करिए। अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है आपका और कोशिश करिए कि जितने सब्जेक्ट्स आपके अगर ख़राब हुए हैं या बैक लगी है तो वो नेक्स्ट सेमेस्टर में आप उसे क्लियर कर लें, नहीं तो फिर ये धीरे धीरे बैक्स जो है बढ़ती जाती हैं और आगे जाके सिचुएशन ये होती है कि आपका सुबह जो है वो अपने सेमेस्टर का पेपर होगा तो दोपहर में शाम की मीटिंग में आपका बैक पेपर पड़ जाएगा कोई, फिर उसके बाद अगले दिन सुबह कोई पेपर हो जाएगा, फिर उसके शाम को पेपर हो जाएगा। तो ऐसे में फिर वो बैक्स क्लियर करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो मैंने अपनी तरफ से पूरी समझाने की कोशिश करी है आपको और इससे रिलेटेड आपको कोई भी क्वेरी है या कोई भी चीज़ आप पूछना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, तो मैं आपका आंसर देने की कोशिश करूँगा और ज़रूरत पड़ेगी तो मैं इसके ऊपर एक वीडियो भी बना दूंगा। तो आज का वीडियो फिर मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। धन्यवाद।